प्रोटीज में आपने देखा था क्या कि एक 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 असोसियेटिव प्रॉपल्टी को क्या करता है मैंट्रिक्स जो होगा है असोसियेटिव प्रॉपल्टी को फोल्ड करता है इसके बाद हमने देखा था कि कम्निकेटिव प्रॉपल्टी को फोल्ड नहीं करता है कम्निकेटिव प्रॉपल्टी को फोल्ड नहीं करता मतलब A, B इसक नाट इवर तो B, C कम्निकेटिव प्रॉपल्टिक्स में प्रॉपल्ड नहीं उता है थर्ड़ देखा था आपने कि इंटिक्षिस्टेंस अप आइगठांटी इसको मैंने बताया थाच्या कि यह तू आडर का है तो कैसे लिखेंगे यह बंज्वाण जीरो वां ऐसे थ्रिया अटर का होगा तो यह अपका थ्रियाइडरिकर इं। हम श्कोर्दनितियास क्या होते हैं निद्ध्रिकेंज से वांटरिकों ॥ नो वह स्क्राश्व नो घस्केटिविडेश्वर्देश्मिण अजर्टिक आडर क्या हो या नहों कभी तो एन एन कांसिल होगा तो इसकी वेलू क्या जाएगी एग या आई इंटो ए आपका पास भी तो एक पास भी होगा यानि कि इसका भी आदर क्या हो जाएगा है से इंटिक का भी जिस्ट होगा आपका स्कॉयर मैट्रिक्स के साथ इडंटिक का मैट्रिक्स का मुल्टिकेशन करेंगे तो हमें से क्या जाएगा वही मैट्रिक्स सकता है तो आई जो है आई को आपके बज़ेद काते हैं लिए स्कॉयर मैट्रिक्स का इंटिक का साथ इस इपका और हमने के साथ करेंगे तो इधर आतल कमुनिकेटिव Leftachen य को इदंटिक लिए स्कॉयर मैट्रिक्स होना चाहिए इप इडंटिक को रेगा ठीए gotta ठीर पोर्थ है जब मालों आपका square matrix के साथ identity matrix का multiplication वही आता तो I क्या है identity है तो existence of inverse अगला है existence of inverse matrix inverse matrix matrix कि मैट्रिक्स अब आपको आपने उसमें लुकाय था function में की दो function यव ओजी कव इनवर्स होते हैं जब इनका composition क्या आजाए identity आजाए है तो आप कहते हैं क्या जी इनवर्स आप यह तो same property यहां पर भी है आपने कहा कि इनवर्स matrix of a meaning क्या हो जाएगा कि a b का multiplication क्या आजाए identity आजाए और इधर से b a का भी multiplication क्या हो जाए identity तो आप कहेंगे b is inverse matrix of a लेकि इसमें एक rule है कब inverse exist करेगा जब आपका a कैसा होना चाहिए अब देखो दोनों a पहला होना चाहिए square matrix हरका तो identity के साथ multiplication हो नहीं सकता तो पहला होना चाहिए a कैसा होना चाहिए square matrix यहनि कि inverse किसका exist करेगा square matrix का inverse किसका exist करेगा square matrix का और दूसरा होगा एक सीच और आगे हम पढ़ाएंगे a is singular matrix a is non-singular sorry non-singular matrix non-singular matrix मतलब होता है जिसका determinant value 0 ना हो उसको हम क्या कहते है non-singular matrix तो inverse का exist करता है किसी matrix का कि जब o square matrix हो and दूसरा क्या है determinant of a is not 0 then you say that existence of matrix A inverse of existence of matrix A और किस रूल के हिसाब से होगा a multiplication b matrix के value क्या जाएगी identity same is the same is the same composition of function की तरह composition of function की तरह है composition of function की तरह है जैसे आप में f og करते है तो identity आता है identity i identity मतलब identity क्या होती square matrix होता है identity e square matrix आप आर्डर का है तो कैसे होगा इसके diagonal element 11 होंगे बाकी element क्या होंगे 0 order 3 होगा इसके diagonal element 111 और बाकी element क्या होंगे 0 होते हैं और existence of identity इसके साथ होता है square matrix के साथ क्यावल होगा कि a i is equal to a is equal to i a बाकी साथ क्यों नहीं हो सकता है क्योंकि जैसे माल लो एक example जैसे एक matrix a है m cross n और i होने साथ square matrix होगा a n cross n होगा तो इसका value क्या जाएगा a m cross n अब उल्टा भी होना चाहिए a n cross n into a अब यह m cross n है तो क्या होगा अब इधर से inverse identity ही नहीं बन रहा है तो कब बनेगा a जब दोनों से नहीं होगा a भी कब पास भी है m is equal to a square matrix होगा तभी आपका identity role hollow होता है ठीक है तो a आपके property है a और बचा है fifth property distributed rule distributed क्या है multiplication में देखिए एक और बचार है उसको दीते है distributed fifth है distributed multiplication over addition multiplication over addition multiplication in matrix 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 में distributed rule multiplication and addition matrix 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 क्या थे आपका matrix आपका फोल्ड करता है distributed rule आपका प्लड करता है और एक और है, 6 भी कर सकते हैं, 0 matrix के साथ, जैसे मानने लिजे, कभी-कभी क्या होतेता है, A.B. suppose A आजाए आपका 0 matrix, तो this implies that A is 0, A is 0, matrix A 0 है, R matrix B 0 है, R, A matrix B 0 नहीं है, और matrix B भी 0 नहीं है, इसके मतलब क्या है, कि दो matrix का multiplication एक 0 matrix है, तो इसके मतलब A नहीं है, कि A 0 होगा या B 0 होगा, या हो सकता A और B दोनो 0 नहीं, ऐसा भी possible है, कि बहुत सारे ऐसे matrix मिलेंगे, जिनका multiplication क्या है, 0 matrix आएगा, तो A अपना understood करो, कि matrix A ही 0 होगा, जैसे आप simple multiplication में करते हो, जैसे x y is equal to 0, real number के case में, तो या तो x 0 होगा, या तो y 0 होगा, लेकिन multiplication case में ऐसा नहीं है, मतलब x y अगर real number है, तो आप क्या कहते थे, आइदर x 0 और y 0, यहीं कहते हो न, लेकिन matrix की case में ऐसा नहीं है, कि A dot B 0 matrix है, तो A 0 होगा, या भी 0 होगा, ऐसा नहीं है, यह भी हो सकता है कि A और B दोनो 0 नाम हो, यह भी आपका possible है, ठीक है, तो A आपके multiplication के सम, आपके property होते हैं, जिसको आप खोड़ा से handmade देगा, और उसके बाद, एक question करते हैं, जांपर number 18, इसको समझेए, जांपर number 18 एक important question है आपके लिए, क्योंकि आपको बताएं है कि इस chapter में आपका elementary matrix जो है, ओ क्या है आपको, इस बाद CBFC ने क्या दिया इस साल के लिए, क्या है तो आप क्या करेंगे, जिसको कायदे से सीखे रही, कोई भी question आपको आजाएगा, elementary जो है, operation जो है, इस बार आपके course में नहीं है, समझना रहा ना, तो जब इतना है तो आपको एक चीज छोटा छोटा चीज जान लेना चाहिए, तो example 18 देखो, इसको समझने की courses करो, example 18 है, एक matrix A है, suppose, we have 123, 3 minus 21, and 4, 2 and 1, so आपको जिम्हाना है, तो आपको जिम्हाना है, then so that, then show that आपको करना show करना है A cube minus 23A minus 40I is equal to 0 matrix A आपको show करना है A cube plus 23A minus 40I I मतला identity matrix और 0 यहाँ क्या है? 0 matrix है 0 को 0 मत सनजेगा 0 क्या है यहाँ पर? matrix है A आपको prove करना है ठीक है? तो पहले आप देखे A matrix A तो पता है लेकिन अब A cube तब पहुंचना है यानि कि आप पहले निकालना पड़ेगा A square matrix A square मतलब A dot A ठीक है? A matrix में A का multiplication करेंगे तो क्या आजाएगा? A square तो A square करिए तो A आजाएगा 1, 2, 3 3, minus 2, 1 and 4, 2, 1 और दूसरा matrix आपका है 1, 2, 3 3, minus 2, 1 and 4, 2, 1 अब A square आप करिए A square मतलब A dot A तो एका multiplication आप करेंगे तो चोड़े करते हैं जल दे यही करने तो A आजाएगा पताएगा याद करिए तो पहले का पहले का हो जाता है तो आजरा आको corresponding multiplication करना है तो 1 into 1 क्या ओजाएगा 1, 2 into 3 क्या हो जाएगा 6 and 3 into 4 12 पहला multiplication हो गया ठीक है ऐसे ही अब दूसरा दूसरे row का second row का first column से multiply करेंगे तो second row का first column लिखते हैं बाद समझना रहा है ना तो यह क्या हैगा 3 into 1 3 minus 2 into 3 क्या हो गया 6 and 1 into 4 क्या इतना गया 4 फिर ऐसे third आप करेंगे third जो है आप क्या है ए वाला 4A, third जो है इसका row पहले column से करेंगे तो third position पे इसके लिखेंगे third row का first column 4 into 1 4 2 into 3 3 कितना हो जाएगा 6 हो जाएगा 6 हो जाएगा and 1 into 4 क्या हो गया 4 यह पहला आपका column complete हो गया ऐसे ही ओके अब हम लोग इसको हटा दे हैं अब हम लोग दूसरे column पे इस सारे element का multiply करेंगे सिस्पिसली row से ठीक हा दूसरे column पे तो दूसरे column पे करेंगे कैसे होगा 1 into 2 इतना हो जाएगा 1 into 2 2 हा जाएगा 2 into minus 2 minus 4 and 3 into 2 क्या हो गया 6 ठीक हा पहले row का दूसरे column से करेंगे तो दूसरे column का पहला row ऐसे दूसरा row अब दूसरा column लेखेंगे तो यहां दूसरा column क्या दूसरा row तो यहीं कि 3 into 2 6 minus 2 into minus 2 plus 4 and 1 into 2 क्या जाएगा 2 क्या जाएगा ऐसे 4 into 2 आपका 8 हो गया 2 into minus 2 minus 4 and 6 into 2 आपका जाएगा 12 ऐसे आपका third row अब इसका चलेंगे किसमे third row में ऐसे multiplication ठीक है एक third row वाला एक इस पे इस पे आप multiplication करिए तो आजाएगा 1 into 3 3 2 into 1 2 and 3 into 1 3 अब 3 से करके 9 आजाएगा minus 2 and 1 ऐसे 4 अगरेंगे 12 प्लस 2 and प्लस 1 यह आपका आगा है A square इसको solve कर लीजे तो कितना आजाएगा इसको solve करेंगे यह देगे 19 अब देखिए 19 हो गया 4 आजाएगा और 8 आजाएगा 1 12 और 8 आजाएगा और अगर आजाएगा 14 6 और 15 आजाएगा अब निकालेंगे आप A cube A cube matrix मतलब क्या हो गया A square dot A ही लिख सकते है A square मेंज क्या हो गया A square dot A तो फिर एक बार और करना पढ़ेगा आपको तो A आजाएगा 19, 4, 8 1, 12, 8 और 14, 6 और 15 अब इसमें आप multiplication करेंगे फिर किससे A से A क्या है आपका 1, 2, 3 और 3, minus 2, 1 और 4, 2, and 1 ठीक है? अब इसका multiplication करीए आप जबरी से Yes तो इसका multiplication आजाएगा आपका अब हम लोग डायरेट जल्दी से कर देते हैं 19 और 12 तीन चोक का बारत तो इसका जल्दी साब बताए इसमें आप चलते रहेए तो A आजाएगा आप multiplication कर लेंगे तो इसमें आजाएगा आप multiplication सेम करेंगे मतलब पहले रो पहला कालम तो यहां आजाएगा देखें 19 आजाएगा 19 आजाएगा 4 में 3 करेंगे 12 तो 31 हो गया और 8 में 4 करेंगे 32 31 और 32 में लेके 63 ऐसे सारे आपका A आजाएगा तो A स्क्वायर अब A क्यूब आ गया यहनि A function आ गया अब सारी की बैलू उठाके इस equation में आप substitute करेंगे ठीक है तो देखें चलिए करते हैं कैसे इसको हम स्क्वायर और आप विटाते हैं और इसको इसे पे बैलू आप substitute करेंगे ठीक है तो आपका है A स्क्वायर A Q मैट्रेस क्या गया आपका गया 63 46 69 69 minus 6 23 92 46 and 63 that is A Q minus 23 A A मैंट्रेस आपका यही है 1 2 3 3 minus 2 1 4 2 and 1 और minus 40 identity जो आप लिखेंगे इसी आडर का देखें ए 3 आडर का है तो आप 3 आडर का ही identity मैंट्रेस लिखोगे इसना है अब इनको proof क्या करना है आपको RHS में उसी आडर का 0 मैंट्रेस बनाना है तो 3 आडर का है तो 3 आडर का आप A क्या बनाना लेंगे 0 मैंट्रेस A आपको LHS से RHS बनाना है तो चलिए आप LHS proof प्लस करते हैं सभी को तो देखो आप इस उकल टू तो यहां पर देखे 63 है और यहां पर माइनस पर यहां पर यहां पर कर रहा है माइनस पर टी आप लिव सकते हो और यहां माइनस पर टी आजाएगा ठीक है यह पहला हमने प्लस कर दिया ऐसे 69 यहां से कितना जाएगा 59 माइनस 69 हो जाएगा 69 और यहां पर आप करेंगे 69 और 40 में करेंगे प्लस गीर हो आजाएगा ओके ठाड वाला करिए 92 92 यहां 43 से करेंगे जिपना आ जाएगा यह भी आ जाएगा माइनस 92 और 40 में 0 करेंगे क्या आ जाएगा प्लस 0 आ जाएगा ऐसे इसका करिए दूसरे कालम का element का पहला है 46 और यह जाएगा माइनस 46 और 40 में इसका करेंगे प्लस 0 को गया यहां पर आजाएगा ऐसे माइनस 6 और यहां पर आजाएगा प्लस 46 आजाएगा और माइनस 40 अगला है 46 अब देखिए 2 में करेंगे तो आजाएगा माइनस 46 और 40 में 0 करेंगे प्लस गीडियो गया ऐसे 69 इसमें करेंगे 43 में करेंगे तो माइनस 59 सब्सक्राइगा ओर प्लस गीडियो और जबन गया और यहां यहां 43 का और यहां 43 को जाएगा और 40 का प्लस 0 है एइसे होगा, 53 है यहां पर minus 43 है और 40 में क्या जाएगा? minus 40 यह आपका बना है अब देखो, यह कितना आ रहा है देखे जीरो जीरो आ रहा है कि नहीं आपको लाना था क्या जीरो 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 तो मतलब LHS RHS है यानि कि आपका A जो है equation सही है इसको पाते है आईजेन equation आप आगे पढ़ेंगे तो आईजेन equation जो है सही है ठीक है तो A आपको प्रूब कता था इसमें कोई डौट बोलो नहीं न इसके लेकिन हम यहां तो इसलिए मैंने आपको पर आए इसमें एक चीज और पूछते हैं उसको भी आप देख लो तो क्या पूछते हैं इसके बाद ध्यान दो यहनि कि A आपका it is true ओके कोई जाओ प्रूब ना फिर देखिए एक चीज एक चीज और पूछते हैं इसमें question ध्यान दो क्या पूछते हैं इसको यहां आपको मिटा देते हैं यहां तक आपको मिटा देते हैं इसमें एक question और पूछते हैं इफ इफ एई इज नाट जी जो यहनि कि A is not zero मतलब matrix A is not similar then so then find inverse of matrix A then find inverse of matrix A ओके तोड़ा question को मैंने extension कर दिया इसमें क्या है अगर आपका A non-similar matrix हो तो inverse of matrix A पता करेंगे ठीक है तो कैसे पता करेंगे ध्यान दो इसी equation से आइजन equation से ही हम पता करते हैं तो आइजन equation क्या है आपका A Q minus 23 A minus 40 identity matrix is equal to zero matrix यह आपका equation है इसमें हमने दोनों तरफ A inverse से multiplication कर दिया यहनि A inverse से हमने multiply multiplying both side both side हमने matrix A inverse से दोनों तरफ क्या कर दिया multiply कर दिया तो A inverse into A cube पहला हो जाएगा minus 23 A inverse into A आजाएगा ऐसे आजाएगा minus 40 A inverse into identity आजाएगा और इधर क्या आजाएगा A inverse into zero matrix ठीक है अब देखिए A inverse से करेंगे तो यह च्या आजाएगा A square आजाएगा A आजाएगा 23 inverse और यह मिलके च्या हो जाएगा identity matrix बहई inverse और A मिलके च्या होता है identity आजाएगा आजाएगा 40 A inverse भाई, identity में किसी matrix करेंगे तो वही आता है और zero matrix से किसी का multiply करता है क्या होता है आपका zero matrix आजाएगा अब इसको उधर कर दीजिए तो आपका आजाएगा 40 A inverse matrix is equal to क्या हो गया A square minus 23 identity 23 identity अब देखो आपका A square आपको पता है अभी आपने निकाला था A square आपका आएगा A square आपका आएगा A square आपका आएगा आप पहलो रखेंगे A square का तो 90 4 और 8 आजाएगा यहां पर आजाएगा 1 12 and 8 और यहां के है 14 6 and 15 यह आपका क्या है A square है ठीक है और minus 23 minus 23 अब उसी का आप क्या लिख देंगे आइडेंटी तो 1 00 01 00 01 अब इसकी बेलू आप पता कर लिजे जो होगा वही आपका क्या हो जाएगा आइडेंटी मेंटिश तो कितना आएगा अब देकिए 19 मेंसे 23 जला जाएगा तो कितना आएगा 4 आजाएगा minus 4 19 मेंसे 23 जाएगा minus 4 हो गया 4 और यहाँ पे 0 है तो यहाँ पे 4 ही होगा 8 यहाँ पे 0 है तो आपका 8 हो गया 1 यहाँ पे 1 ही होगा यहाँ पे 12 यहाँ minus 23 है तो minus 23 मतलब 12 जाएगा minus 11 आजाएगा और 8 0 जाएगा तो 8 ही रहेगा ऐसे 14 रहेगा यहाँ पे आपका 6 रहेगा और यहां 15 और माइनस 23 तो 3 और 5 एट तो माइनस 8 आ गया यह आपका क्या बन गया 40 A इन्वर्स आ गया that is 40 A इन्वर्स तो A इन्वर्स क्या हो जाएगा A इन्वर्स इसकल तो 1 बाइ 40 से आप दिवाइड कर देंगे इसी मैक्रिक्स में तो माइनस 4 4, 8 1 माइनस 11 और 8 40 6 और माइनस 8 यही आपका क्या है इन्वर्स मैट्टिव 1 बाइ 40 से अंदर मुल्टिप्लाइ कर देंगे हर इलेमेंट में तो आपका है इन्वर्स मैट्टिव तो समझे तो यह प्रासेस है इस कोस्चन का तो पॉस्चन कुरा क्लियर हो आप लोगो यहस आगे बाएं एलबा आपका क्योस्चन तो इस तरीक्टि का क्योस्चन भी आप लगा लेंगे देखें एक इजांपल नंबर 19 देखिए इजांपल नंबर 19 इजांपल नंबर 19 इसको वर्ल्ड प्राब्लम है तरह इसके समझ लेजे तो आप लोग आज बुक के कोस्चन लगा लिएगा तो तो इजांपल नंबर आपका 19 है जल्देश देख लिजे इजांपल 19 इजांपल नंबर 19 देखिए जो है जो है से हाउस काल से और लेटर लिखके लोगों को कंद्मिन्स कर रही है और कार्स्ट जो है कार्स्ट जो दिवें में और चालिस पैसा खर्चा है एक आदमी का टेलिफोन में सो पैसा है एक आदमी का हाउस काल में और पचास पैसा है लेटर में एक पाइस में है पैसे में है तो अब तो अब तो नंबर आप अंटेट इस टाइप और फूर सिपी एक्स एंड वाई अमानों के दो सिती है उसमें पता है कि अब्ला कीमें है कि एक मेट्रिक के दो कि बारे में सर्वे किया गया है जो दूस्तों कि क्या है जोश है यहां टेलिफोन का ओले कितने हैं है पास काल उसके यह लेटर वाले यह आपको पता है कि 1000 यक सिपी के लिए क्या हुआ लेटर टेलिफोन किये गए 500 जो है हाउसकाल किये गए और 5000 जो है क्या लिखे गए लेटर लिखे गए यक सिपी के लिए आपका 3000 जो है आपने टेलफोन किया 1000 आपने क्या किया हाउसकाल किया और 10,000 जो है आपने क्या किया लेटर लिखे यह आपके जोड़ है तो मैट्रिक्स समझ माया एक मैट्रिक्स यह कर रहा है कि कास्ट आपको टेलिफोन पे कितना खर्चा आ रहा है हाउस पर ब्यक्ति और दूसरा कर रहे हैं कि यक्स एक सिटी है यक्स क्या है शिटी है यह आपके सिटी है एक पर शिटी है तो यक्स्टी में आप पार्टी ने क्या किया टेलिफॉन एक हजार किये, 500 हाउस काल किये, 5000 लेटर लिखे, ऐसे वाई सिटी में 3000 टेलेफोन टीए, 1000 हाउस काल किये, और 10,000 क्या किये अबने, लेटर लिखे ये दो आपके system है, तो आपको करदा है, find the total amount spent by the group into cities, आपको बताना है कि दोनों city में कितना रुपिया अलग-अलग खर्चा हुआ, तो क्या पूंच रहा है, अब देखो ध्यान से, एनिक मल्टिकेशन कुल कितना खर्चा है, एनिक मल्टिकेशन, तो इसका order क्या है, आपको दिमाख लगाओ, इसका order क्या है, भाई, 3 row है, column 1 ही है, तो 3 1 हो गया, इसका कितना order है, 2 3, तो हमें खुल खर्चा कैसे निकल सकता, A, B करेंगे तो पास भी नहीं है, लेगिन B, A करेंगे, तो क्या होगा, अब देखिए, इसका order है, 2 3, और इसका क्या order है, 3 1, तो यह जो 1 का order बन जाएगा, बास समझ माया, तो हमें actual money, फुल खर्चा निकालने के लिए, सिटीज का क्या करना है, 2 3, B, A करना है, तो B, A कर देजिए, यहनि कि 1,000, 500, 5,000, 300, 1000, और 10,000, और A क्या है आपका, A है 40, A है 100, और A आपका 50, तो A जो आएगा, पहला, अब देखिए, क्या है, जहां देजिए, A है आपका यक्स सिटी का, यक्स सिटी का, और A है पर बैक्ति का, तो मुल्टिकेशन करें तो उनमें पता चलेगा क्या, यक्स सिटी का खर्चा पता जाएगा, तो ऊपर वाले जाएगा, यक्स सिटी में कितना खर्चा अख रहा, देखो, यक्स सिटी में कितने टेलिफोन है, यह ए टेलिफोन, हाउसकाल और लैंड लाइन इतने है, लेटर वाले, अपर बैक्ति का, खर्चा A है, तो यक्स सिटी में इन तीनों का, आपस मुल्टिकेशन करेंगे, तो तो इसमें कहतने आजाएगा पहला आगया 1000 इसमें करेंगे तो 2 0 और बढ़ जाएगा और प्लस इसमें करेंगे 5000 में तो क्या जाएगा एक जीरो और बढ़ जाएगा नहीं 25 हो जाएगा एक सिटी का, ऐसे वाइ सिटी का करेंगे तो यह जाएगा 12 और 3 एक चार आ जाएगा और इसका जाएगा एक तीन और दो पाँच तीन दो पाँच और इससे इसका जाएगा चार और एक पाँच यूजा है तो यह जो सब्सक्राइगा जाएगा, एक स्रेंगे ऐसका ऑ़िछ ब्रच अझने के लिएगा आइव ट करेंगंच दिन दीड को फम्री तो गन टूश्क्राइगा गशाला आपको मिल गया कि A city का आपको पर ब्रैक्ति का खर्चा पता है पर मतलब मोड का खर्चा पता है और B में दिया है कि कितने कितने यख city में कितने मोड में काम हुए हैं ऐसे Y city का कितने मोड में काम हुआ पता है तो आप अगर पूछाए कि यख city में कुल कितने खर्च है हुए तो क्या करेंगे, अब A B आप करने सकते हैं, क्योंकि A 3 x 1 है, और B A क्या है, 2 x 3 है, लेकि B A कर सकते हैं, ठीक है, तो A लगाने का method है